आयुश्मान खुराना जिनको हम शोशल इस्यूस पे मूवी बनने वाले के नाम से भी जानते हैं उनकी लेटेस्ट मोवी थेटर्स में आ चुकी है जहां भाई ड्रीम गल काफी हिट रही थी क्योंकि उसके अंदर का काम हमें काफी बारिकी से देखने को मिला था चाहे उसकी कहानी हो या फिर उसकी लेजेंडरी कॉमेडी अब इसी पर आयुश्मान खुराना ड्रीम गल वन का सीकुल हमारे सामने लेके हैं जहां मैं आपको बताऊंगा कि यह ड्रीम गल वन को बीट कर पाई है चलो बात करते हैं तो हलो वीवर स्वागत आप सब का हमारी है कॉड़ से शादी करनी हो तो उसको अपना बैंक बलेंस जल्दी से जल्दी बढ़ाना होगा और एक अच्छी सी जॉब भी लाने होगी प्लस इसके उपर टाइम के भी लिमिट है जो कि है मुश्किल से मुश्किल 6 महीन है इसी पर करम को आईडिया आता है कि महिला बनके डांस बार गुरुपे मिल लेंगे समझ रहे हो और इसके बाद पूजा जी की आशिकों की लाइन काफी लंबी होने लगती है और सिच्वेशन होने लगती है काफी गंबीर बट इन सब को हमारे सामने काफी फणी वे में दिखा है नहीं क्या बोट रहा हूं कॉमेडी मुवी है तो फ पनी सिच्वेशन हमारे सामने रख दी जाती है जिसकी वज़े से कॉमेडी भी जादा फील नहीं कर बाते हैं कि कॉमेडी मुवी में आप जितने एफर्ट मारो उतने कम है अब इंडिया में ऐसी कई मुवी है जिनको देखने के बाद आज भी हसी आती है चाहे हेरा फेरिय तो मुवी में इंप्रूमेंट भी दिखने लगती है क्यूंकि सेकंड आफ में एक ऐसा सीन है जिसको देखने के बाद इतनी हसी आ रही थी कि वो सीन आके जा चुका है लेकिन मेरी हसी नहीं जा रही थी अभी भी सोच रहा हूँ तो उसको हसी आ रही है और फर्स मुवी के गाने रिमे करके इस मुवी में डाले है कामेटी के पॉइंट आफ वी से जो की काम भी करता है गानों को सुनने से जाधा देखने में मसा आता है अब थोड़ी बात कर ले इसके एक्टर के बारे में तो भाई आयश्मान खुराना ने पूजा के चैरेक्टर को बाई जीया ह पर इसी पर इसकी नेगेटिव चीज आ जाती है कि आयुशमान कुराना को छोड़ के बागी सारे एक्टर्स को अनलाइट कर दिया जैसे कि हीरो का बेस्ट फेंड या उनके फादर को ही ले लो ये चीजे फर्स्ट मूवी में काम करी थी बहुत ज़ादा करी थी उसकी चाती है कि मेकर्स ने सिर्फ में करेक्टर पर जादा फोकस किया और बाकी सारे जो साइड करेक्टर थे उनको डवलपी नहीं किया उनके इतना ध्यान ही नहीं दिया जिसकी वज़े से ड्रीम गल 2 उसकी पहली मूवी का लेवल मैच ना करते हुए उससे थोड़ी नीचे ही फील होती है अब सिर्फ इसी वज़े से नहीं जो मूवी का मेन थीम था यानि कॉमेडी उसमें भी इतना दम नहीं था जो की हसासा के पागल कर दिया इसमें जो कॉमेडी सीन हमें दिखाए वो हमेशा के लिए याद रह जाए अब जैसा कि वीडियो के शुरुआत में मैंन इंटर व्यू अलग होता है तो जाधा कॉमेडी में क्रियेटिविटी ना होने के बाउट जोट भी सिंपल ओडियंस इस मूवी को इंजॉय कर सकती है बात करूं मेरी एक्सपिरेंस की तो भाई ठिक ठाकी थी जैसा एक्सपेक्ट करके गया था वैसी तो नहीं थी लेकिन इतनी बुरी भी नहीं थी कि इसको देखी ना सको बाकी अगर इस वीडियो में कुछ पसंद आयो या मूवी को देखने के लिए कोई हेल्प मिल गी हो प्लीज इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करते मैं मिलूँगा आपसे अगली देखी वीडियो में बाई